हेलो एवरीवन, आज हम सब देखते हैं aldehyde का एक बहुत ही बेहतरीन टेस्ट जिसे हम कहते हैं टॉलेन टेस्ट। बहुत सारे बच्चों को यहाँ कंफ्यूजन होता है कि टॉलेन टेस्ट देता कौन है, aldehyde देता है या कीटोन देता है। और अगर ये aldehyde देता है, कीटोन ये टेस्ट नहीं देता है। वैसे अगर ये aldehyde देता है तो ये एलिफैटिक aldehyde देता है, एरोमेटिक aldehyde देता है या फिर दोनों देता है। तो आज इस कंफ्यूजन को हम पूरी तरीके से दूर करेंगे। आइए, टॉलेन टेस्ट सबसे पहली बात तो आप याद रखेंगे ये aldehyde का टेस्ट है, ठीक है। यहाँ देखिए Tollens test is only given by aldehyde. ये सिर्फ कौन देता है, aldehyde देता है। अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होगा या फिर हर एग्जाम में ऐसे आप लोगों को पूरा जो है रिएक्शन नहीं आता एग्जाम में। एग्जाम में क्या करता है, aldehyde दे देता है, कीटोन दे देता है, एसिड दे देता है और पूछता है बताइए इनमें से कौन सा जो है आपका टॉलेन टेस्ट देगा। तो याद रखेंगे जो टॉलेन टेस्ट होता है, पहली बात अभी आपने पढ़ा है कि सिर्फ aldehyde देता है, और किस तरह का aldehyde देता है, तो एलिफैटिक, एलिफैटिक और एरोमेटिक दोनों ही aldehyde ये रिएक्शन देते हैं। आप यहाँ पे इस बात को याद रखेंगे, aliphatic and aromatic, aliphatic and aromatic दोनों ही aldehyde ये रिएक्शन देते हैं, ठीक है। अब एक बात और, जो मैंने दूसरा लाइन लिखा है कि Tollens test not given by ketone, Tollens test ketone नहीं देता है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। मैक्सिमम बच्चे ना यही कंफ्यूज हो जाते हैं, सॉरी यहाँ पे, क्योंकि अभी आप इसके बाद में बनाऊँगी फैलिन टेस्ट, वहाँ पे क्या होता है कि, अ, थोड़ा सा बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि एलिफैटिक aldehyde देता है एरोमेटिक, उस पर भी मैं वीडियो बाद में बनाऊँगी। आप पहले एकदम ये याद रखें इसको कि जो टॉलेन टेस्ट होता है aldehyde देता है, एलिफैटिक aldehyde भी और एरोमेटिक aldehyde भी, और कीटोन ये रिएक्शन नहीं देता है, क्योंकि जो Tollens रिएजेंट होता है वो क्या होता है, आपका माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, वो कीटोन को ऑक्सीडाइज नहीं कर पाता है। आइए अब देखते हैं कि क्या है Tollens रिएजेंट। Tollens रिएजेंट के बहुत नखरे हैं, जैसे कि बहुत सारे बच्चे हैं ना जो कहते हैं मैं बासी खाना नहीं खाऊंगा, या फिर दोपहर में भी खाना बनता है, जैसे मम्मी हम लोग घर जाते हैं तो मम्मी क्या करती हैं, गरम-गरम चावल बनाती हैं। बहुत से बच्चे होते हैं जो शाम को जाते हैं तो मम्मी उन लोगों के लिए भी गरम-गरम चावल बनाती हैं, क्योंकि बहुत लोग के होते हैं यार नखरे, नहीं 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 मुझे ठंडा खाना नहीं खाना, बासी खाना नहीं खाना। ऐसे ही एक अमो-, जो हमारा Tollens रिएजेंट है वो भी कहता है कि सुनो बिल्कुल फ्रेशली प्रिपेयर करो, आओ लैब में और बिल्कुल फ्रेशली प्रिपेयर करो, फिर मैं काम करूँगा। अलग ही एटीट्यूड है इनके। तो हम ये जो Tollens रिएजेंट बनाते हैं बिल्कुल फ्रेशली प्रिपेयर करते हैं। आप लैब में जाइए, कैसे प्रिपेयर करते हैं देखिए, सिल्वर नाइट्रेट लेना पड़ता है, ठीक है, फिर उसके बाद आप अमोनियम हाइड्रोक्साइड लीजिए, ठीक, टेस्ट ट्यूब लीजिए, सिल्वर नाइट्रेट और अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, इन दोनों को क्या करिए, मिक्स करिए। उसके बाद आपका जो बनता है अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट बनता है। असल में आपका क्या है, यही आपका ए जी एन एच थ्री का होल ट्वाइस प्लस यहाँ पे सिल्वर क्या है, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है। ये फॉर्मूला आप याद रख लेंगे, ए जी एन एच थ्री का होल ट्वाइस, उस पर क्या है, जो हमारा कॉम्प्लेक्स बन रहा है उस पर प्लस वन चार्ज है। ये आपका असल में यही आपका Tollens रिएजेंट है। इसी को क्या करते हैं हम यूज करते हैं, और ये क्या करता है, ये aldehyde को ऑक्सीडाइज कर देता है। आगे आइए, देखिए यहाँ पर आप, आपका aldehyde है, aldehyde को हम अमोनिएटेड सिल्वर नाइट्रेट के साथ क्या करते हैं, ट्रीट करते हैं, तो आपका क्या होता है, aldehyde ऑक्सीडाइज हो जाता है।
aldehyde आपका क्या होता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है। अब यहाँ पे क्या होता है, इसके बाद आपका जो सिल्वर होता है, सिल्वर भी आपका क्या होता है, यहाँ पे रेड्यूस होता है, aldehyde ऑक्सीडाइज हो जाता है। सिल्वर यहाँ पे प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में था, यहाँ पे जीरो हो गया, ठीक है, यहाँ पे रिड्यूस हो गया। फिर आपका क्या होता है, अमोनिया बनता है और साथ ही साथ वाटर बाहर निकल जाता है। तो ये आपका था टॉलेन टेस्ट। एक बात और, इसे हम क्या कहते हैं, सिल्वर मिरर टेस्ट भी कहते हैं। ये जो हमारा टॉलेन टेस्ट है इसे हम सिल्वर मिरर टेस्ट भी कहते हैं। क्यों कहते हैं बताती हूँ अभी आपको। सिल्वर मिरर टेस्ट, आइए जानते हैं इसे क्यों कहते हैं। देखिए, जब ये, मान लीजिए कि आपने क्या किया, ये आपने टेस्ट ट्यूब लिया, इसमें क्या किया, अंदर आपका aldehyde पड़ा हुआ है, ठीक है, aldehyde है, ओके। अब आपने क्या किया कि इस aldehyde में ऊपर से Tollens रिएजेंट को डाल, डाला। अब जब हम ऊपर से जब Tollens रिएजेंट को डालते हैं तो यहाँ पे इसमें जो सिल्वर फॉर्म होता है, आप देख रहे हैं रिएक्शन में क्या है, सिल्वर भी फॉर्म हो रहा है। ये सिल्वर क्या होता है, ऐसे टेस्ट ट्यूब पे साइड साइड लग जाता है। और इसमें आप जब देखेंगे ना तो अपने आप को हल्का हल्का आप, आप उसको ये, अ, मतलब इमेज की तरह दिखाई देगा, आप ही का भी इमेज जो है उसमें हल्का हल्का दिखाई देगा, कंप्लीटली दिखाई नहीं देता है। तो इसीलिए इसे क्या कहते हैं हम, सिल्वर मिरर टेस्ट भी कहते हैं। ये सिर्फ नीट जेई में नहीं, बहुत सारे अलग एग्जाम में भी पूछे जाते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं। तो आप इसको याद रखेंगे, Tollens test only aldehyde देता है। और कौन सा aldehyde, तो एलिफैटिक और एरोमेटिक दोनों aldehyde देता है। कीटोन ये रिएक्शन नहीं देता है क्योंकि जो हमारा Tollens रिएजेंट होता है वो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है और वो कीटोन को ऑक्सीडाइज नहीं कर पाता है। अब हम अगले लेक्चर में आपसे मिलेंगे, फेलिंग टेस्ट बताऊंगी मैं वहाँ पे, अच्छे से बताऊंगी, पूरा डिटेल कराऊंगी। आप चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। और उन बच्चों तक मैं चाहती हूँ कि जो मेरा चैनल है एटलीस्ट उन बच्चों तक रीच करे जो उन बच्चों को सच में रिक्वायरमेंट है, जैसे इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं, नीट एंड जेई वाले हैं एंड सीयूईटी वाले हैं। तो थैंक यू सो मच। और ये आप ही कर सकते हैं, आप अपने दोस्तों में शेयर करें, खुद भी देखें, आपके कोई आस पड़, आस पड़, पास में है तो उन्हें आप शेयर करिए। Thank you.